तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung गैलेक्सी के एक कमाल की ऐप के बारे में, जो कि आपको गुडलॉक के ऐप में मिल जाएगी, आप बोल सकते हैं गुडलॉक के मॉड्यूल में मिलेगी, जिसका नाम है नाइस शॉट ऐप। आज मैं आपको इसके कमाल के नए फीचर बताने वाला हूं। ये फीचर बहुत ही कमाल के हैं, कहां मिलेंगे, कैसे यूज करते हैं, तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों। तो वीडियो उसके मत करेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ नाइस शॉट ऐप के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने गुडलक के मॉड्यूल में। गुडलक के मॉड्यूल में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक नया मॉड्यूल मिल जाएगा जिसका नाम है नाइस शॉट। आपको दिख रहा होगा, आपको यहाँ पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर लेना है, डाउनलोड या इंस्टॉल कर लेना है। डाउनलोड कर लेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ देखेंगे आपको नए नए फीचर्स बहुत कमाल के मिले हैं। आपको उसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद वापस आपको अपने गुडलक मॉड्यूल में जाना है। वहां जाने के बाद आपको यहाँ नाइट शॉट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको कमाल के नए फीचर मिल रहे होंगे। यहाँ सबसे पहला जो नया फीचर दिया गया है, do not copy image to the clip card when saving. मतलब कि जब भी आप स्क्रीनशॉट लेते हैं, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, लाइक मैंने यहाँ पर ये एक स्क्रीनशॉट लिया, आप देख रहे होंगे मैंने ये स्क्रीनशॉट ले लिया है और, और उसके बाद मैं यहाँ पर अपनी कोई सी भी यहाँ पर जैसे आ गया हूँ। यहाँ आने के बाद मैंने यहाँ पर क्लिप कोड में क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे जो भी आप स्क्रीनशॉट लेते हैं आपको यहाँ पर मिल जाता है क्लिप कोड के अंदर। अगर आप चाहते हैं कोई भी आपने स्क्रीनशॉट लिया है वो क्लिप कोड में ना मिले तो आप उस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। उसके बाद क्या होगा, जब भी आप कोई भी स्क्रीनशॉट लेंगे वो क्लिप कोड में सेव नहीं होगा। कैसे, लाइक मैंने यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लिया, अब मैं वापस वहीं जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। वापस जैसे मैं यहाँ आ गया हूँ और मैंने यहाँ पर गया, यहाँ क्लिपबोर्ड में गया, तो अब देखेंगे वो लेटेस्ट वाला नहीं आया। आपको ऐसा समझ में नहीं आएगा, वो दोबारा ले लेता हूँ यहाँ पर। तो दोबारा से यहाँ पर आने के बाद अब देखेंगे वो स्क्रीनशॉट यहाँ पर सेव नहीं हुआ। तो ये होता है कमाल का नया फीचर। होती है कुछ चीज़ें कि हम नहीं चाहते कि हम नहीं यूज़ करते क्लिपबोर्ड में, आप बार बार वहाँ सेव ना हो, तो आप उसको यहाँ से बना कर सकते हैं। दोस्तों जो ये सेकंड फीचर दिया है डिसेबल क्रॉप स्नैपिंग, मतलब कि होता क्या है इसमें, मान लो अगर आप कोई प्रोडक्ट का या फिर किसी इंस्टाग्राम पे किसी भी प्रोफाइल का अगर फोटो का स्क्रीनशॉट लेते हैं, उसमें क्या रहता है, मान लो मैं आपको एक ऐसी नॉर्मल से बताता हूँ क्योंकि वो उसके लिए उसमें जाना पड़ेगा, मैं जा नहीं रहा हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पर अपनी गैलरी में आया और मैंने कोई सी भी अपनी यहाँ पर फोटो का स्क्रीनशॉट ले लिया। मैंने यहाँ पर जैसे स्क्रीनशॉट लिया, स्क्रीनशॉट लेने के बाद अब मैं यहाँ पर क्रॉप पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे जो ऑटो डिटेक्ट आपको ऑप्शन दिख रहा है ना, ये होता है डिसेबल वाला ऑप्शन का। मतलब कि अगर मैं यहाँ पर छोड़ूंगा बट वो ऑटोमेटिक वो पूरा वहां पर ले लेगा, तो वो होता है क्रॉपिंग वाला ऑप्शन। तो ये ऑटोमेटिक काम करता है। अगर आप उसको इनेबल कर देंगे तो वो आपको वहां पर इरिटेट नहीं करेगा। जैसा आपको स्क्रीनशॉट लेना चाहे, जहां आपको रोकना चाहे, तो आप अपने हिसाब से उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये वाला फीचर इसलिए होता है, तो ज़्यादा यूजेबल नहीं है, नॉर्मल सा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो दिया गया है थर्ड फीचर, ये जरूर काम का है, ऑटो डिलीट बटन। मतलब कि अगर आपको कोई भी स्क्रीनशॉट लेना है और अगर आपने कोई गलत स्क्रीनशॉट ले लिया और आपको डिलीट करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ता था, बार बार गैलरी में जाओ तब जाके आप डिलीट करते थे। बट यहाँ पर आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जब भी आपको स्क्रीनशॉट लेंगे तो आपको यहीं पर डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा। आप सिंपल डिलीट पर क्लिक करेंगे और वो वहाँ पर डिलीट हो जाएगा। तो ये वाला ऑप्शन तो इसलिए भी ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ बताने वाला हूँ वो ये बहुत ही कमाल का सेल्फी वीडियो के लिए। मतलब कि अगर आप अपने मोबाइल में जो स्क्रीन रिकॉर्डर का ऑप्शन का यूज़ करते हैं तो ये फीचर आपके लिए बहुत काम का है।
तो आपको जाना है यहाँ पर सेल्फी वीडियो में। पर क्या होगा, आप यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर बहुत शानदार ऑप्शन मिल रहा है, make the background colour transparent. Transparent कर सकते हैं अपना जो भी बैकग्राउंड का कलर है आप उसको ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं, जो कि आपकी सेल्फी का। कैसे, अगर आपके बैकग्राउंड में पीछे ब्लू कलर या ग्रीन कलर होगा तो वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। कितना ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, जितना भी आप यहाँ पर कर सकें। इसको कलर को चेंज नहीं कर सकते, ये बाय डिफॉल्ट दो ही कलर है। या फिर अगर आप उसमें ऑटो डिटेक्ट कर दिए, जो भी इसको कलर लगेगा ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा और उसके बाद वो काम करेगा। मैं आपको बताऊंगा कैसे करता है आगे। थोड़ा सा मेरे पास कलर ब्लू और ब्लैक वो ग्रीन नहीं है, बट फिर भी मैं उसको यूज़ करके बताऊंगा आपको कैसे यूज़ करना है। उसके बाद अगर आपको यहाँ पर देखेंगे, आपको इसको सबको ये इसकी स्क्रीन कितनी लार्ज करनी है, जो कि आपका साइज आएगा वो कितना साइज होना चाहिए। पहले आपको मैं रिकॉर्ड करके बताता हूँ। तो रिकॉर्ड करने के लिए मैं यहाँ पर गया, मैंने यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करा। स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करने के बाद आपको उसको परमिशन देना है, नो साउंड जो भी करना है, आपको स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन कर लेना है और काउंटडाउन शुरू हो जाएगा। उसके बाद स्क्रीन रिकॉर्डर वहाँ पर चालू हो जाएगा। यहाँ पर चालू होने के बाद आपको यहाँ पर जो ये बना हुआ है मेन्यू उस पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो सामने मेरी फ़ोटो यहाँ पर आ जाएगी। आपको दिख रहा होगा ये मेरी फ़ोटो आ रही है, जो कि सही क्लियर नहीं आ रही है। आप देख सकते हैं ये फ़ोटो क्लियर नहीं आ रही है। अब मैं इसके लिए यहाँ पर इसको रोकता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड लगा दी, आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं, आप इसको कहीं भी मूव करना चाहें तो आप यहाँ से you plus you करके घुमा के इसको कहीं भी मूव कर सकते हैं। बट मेरा यहाँ पर बैकग्राउंड ब्लर नहीं हो रहा है, बस सिंपल सा इतना हो रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो स्क्रीन है आप उसको भी लार्ज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, और ये भी साइज को भी कम कर सकते हैं। ये जब काम करेगा, जब आप स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑफ करके दोबारा ऑन करेंगे तो अब आप इसका ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपके बैकग्राउंड में ब्लू और ग्रीन कलर होगा तो ये बहुत ही शानदार तरीके से काम करने वाला फीचर है। बट इसमें जो सेल्फी वाला फीचर बहुत अच्छा है। हमें चाहते हैं कि हम किसी को समझाना हो तो हमारा फेस वहां पर सामने आए तो आप इसका यूज कर सकते हैं, जो कि बहुत शानदार फीचर दिया गया है।
अब उसके बाद दोस्तों एक लास्ट फीचर बताया जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ, ये है यहाँ पर आपको do not disturb during screen, मतलब कि जब भी आप अपने मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे तो ऑटोमेटिक वो डीएनडी एक्टिवेट कर लेगा, आपको बार बार कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर मान लो किसी को कुछ समझा रहे हैं तो आपको बार बार इरिटेशन नहीं होगी, वो ऑटोमेटिक समझ जाएगा भैया वो कुछ काम चल रहा है तो उसको do do not D N D activate कर दी जाए। तो सिंपली उसके लिए आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद सेटिंग पे जाना है और इसको यहाँ से आपको अलाउ की परमिशन दे देनी है। जैसे ही आप अलाउ कर देंगे तो अब जब भी आप डीएनडी एक्टिवेट कर, सॉरी, जब भी आप अपने मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्ड एक्टिवेट करेंगे, जब भी आप अपने मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डर एक्टिवेट करेंगे ऑटोमेटिक डीएनडी वहां पर एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि बहुत कमाल का फीचर है। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी तो मैं डिसलाइक कर सकता हूँ दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है, प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूले, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूले, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।